सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज की अमेजिंग वीडियो के अंदर। दोस्तों आज की वीडियो के अंदर हम पूरा प्रोसेस है वो देखने वाले हैं कि कैसे हम metherworld के अंदर केवाईसी है वो कंप्लीट करते हैं। ठीक है, तो पूरा का पूरा प्रोसेस है वो मैं आज आपको बताने वाला हूं। दोस्तों आपको क्या करना है, अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन बटन को ऑन कर लीजिए और then video को लाइक कर दीजिए। दोस्तों चलते हैं वीडियो की तरफ। आपको क्या करना है, सिंपल सा सबसे पहले आपको जाना है क्रोम के ऊपर। क्रोम के ऊपर आपको क्या करना है, अपनी जो metherworld की आईडी है, ठीक है, उसको करना है लॉगिन। ठीक है, यहाँ पे यूज़र नेम और पासवर्ड डाल के आपको क्या करना है, सिंपल सा लॉगिन कर लेना है। मुझे जिस आईडी के ऊपर आज के वाई सी कंप्लीट करना है, मैंने उसको कर लिया है लॉगिन। जैसे ही मैंने लॉगिन किया है तो ऐसे करके डैशबोर्ड के ऊपर हमें हमारे पास ऑप्शन है वो खुल के आ जाता है। ठीक है, जैसे हमने पिछली वीडियो के अंदर देखा था कि गूगल ऑथेंटिकेटर कैसे एक्टिवेट करते हैं, वो चीज़ हमने बताई थी। ठीक है, गूगल ऑथेंटिकेटर एक्टिवेट करने के बाद यहाँ पे हमें दूसरा जो ऑप्शन दिखता है वो दिखता है केवाईसी का। ठीक है, तो हमें क्या करना है, सिंपल सा केवाईसी के ऊपर ओके करना है। यहाँ पे क्लिक here लिखा हुआ है, तो then हम क्या कर लेंगे, केवाईसी के ऊपर ओके करेंगे। जैसे ही हमने केवाईसी के ऊपर ओके किया तो गूगल ऑथेंटिकेटर कोड है वो यहाँ से हमें मांगने लग पाता है। ठीक है, जैसे मैंने पिछली वीडियो के अंदर भी आपको बोला था, गूगल ऑथेंटिकेटर के ऊपर आपको क्या है कि ये एक सिक्योरिटी है। ठीक है, सिक्योरिटी बेसिस पे आपको यहाँ पे लगाया गया है। तो जैसे आप कोई भी प्रोसेस करते हो, किसी को विड्रॉल करते हो, लॉगिन करते हो, केवाईसी कंप्लीट करते हो, कुछ भी एवरीथिंग, तो then Google authenticator code है वो आपसे मांग के मांगा, ताकि आपकी जो आईडी है वो आप खुद यूज़ करो, ना कि दूसरा बंदा यूज़ कर सके, क्योंकि पासवर्ड आपके पास रहेगा, मोबाइल आपके पास रहेगा। कोई दूसरा बंदा अगर पैसे विड्रॉल करेगा तो वो नहीं कर पाएगा, क्योंकि उसको कोड की ज़रूरत पड़ती है। ठीक है, इसलिए एक सिक्योरिटी बेसिस पे ऊपर लगाया गया है। ठीक है, हम चलते हैं सीधा गूगल ऑथेंटिकेटर ऐप के ऊपर। Then हम यहाँ से क्या कर लेते हैं, अपना जो पासवर्ड है, ठीक है, जो ओटीपी है उसको हम कर लेते हैं यहाँ से कॉपी। वेट ए सेकेंड, ये फिर से रिफ़्रेश होने वाला है। ठीक है, जैसे रिफ़्रेश हुआ मैंने इसको कर लिया कॉपी और then हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमने कर दिया इसको पेस्ट। जैसे मैंने पेस्ट किया और then submit के ऊपर मैं जैसे ही ओके करता हूँ तो देखिए यहाँ पे मेरा केवाईसी का ऑप्शन है वो यहाँ पे ओपन हो चुका है। ठीक है, तो हमें हम आ जाते हैं ऊपर, सबसे ऊपर देखिए यहाँ पे नाम हमारा आ चुका है, फुल नेम क्या है, कोमल। ठीक है, आपको आगे क्या क्या फिल करना है, डेट ऑफ बर्थ आपकी फिल करनी है यहाँ पे। ठीक है, आपको एड्रेस पेस्ट करना है, लैंडमार्क पेस्ट करना है, को कंट्री कौन सी है आपकी, स्टेट कौन सी है, सिटी कौन सी है, जिप कोड मतलब आपका पिन कोड क्या है। ठीक है, और ईमेल आईडी जो है, आपका मोबाइल नंबर यहाँ पे आ जाएगा। मोबाइल नंबर आने के बाद आपको क्या करना है, सिंपल से अभी यहाँ पे जो चीज़ें दी गई हैं इस चीज़ को ध्यान से देखना। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं वो लैक कर जाते हैं। ठीक है, और then आपको करना क्या होता है यहाँ पे, ओके, यहाँ पे सबसे पहली चीज़ है, यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे भरा हुआ है mcoin. ठीक है, तो आपको क्या करना है, ट्रेड बिट या फिर अर्थ बिट के ऊपर जाके आपको क्या है, mcoin का जो जितने भी एड्रेस होते हैं वो वहाँ पे निकाल लेने हैं, ठीक है। सबसे पहले लेवल जो आपको लगाना है वो यहाँ पे कौन सा लेवल है, आपको लगाना है लेवल यहाँ पे बी ई पी ट्वेंटी, ठीक है। बी ई पी ट्वेंटी का जित जो भी एड्रेस होगा वहाँ से आपको क्या करना है, उठाना है। ओके, कौन सा एड्रेस उठाना है, बी ई पी ट्वेंटी वाला एड्रेस आपको वहाँ से उठाना है, ठीक है। एड्रेस के ऊपर आपको क्या करना है, अर्थबिट के ऊपर जाके या फिर ट्रेड बिट के ऊपर जाके बी पी ट्वेंटी का जो भी एड्रेस होगा वो वहाँ से कर लेना है कॉपी। आपको क्या करना है, यहाँ पे डाल देना है, ठीक है। लेवल कौन सा रहेगा, B E P twenty, address डालना है आपने बी ई पी ट्वेंटी का यहाँ पे एड्रेस डाल देना है, ठीक है। वॉलेट के ऊपर ओके करोगे तो वॉलेट के ऊपर आप देख सकते हो मेटामास्क या फिर एक्सचेंजर है जो ट्रेड बिट के ऊपर अभी ये ज़्यादातर काम कर रहा है, तो ट्रेड बिट के ऊपर आप डाल सकते हो। अगर और भी कोई कॉइन है जो भी आपकी वॉच लिस्ट के अंदर है या फिर एक्सचेंजर है जो कि आप यूज़ करते हो स्पेशली, ठीक है, तो आप उसके अंदर इसको ऐड कर सकते हो यहाँ पे, ठीक है। वरना ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, आप ट्रेड बिट के ऊपर आपका आराम से हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आगे दिया हुआ है बीटीसी का एड्रेस, उसी एक्सचेंजर के ऊपर जाना है, ट्रेड बिट के ऊपर, ट्रेड बिट के ऊपर जाके आपको बीटीसी का एड्रेस जो है जो बी ई पी ट्वेंटी का वो यहाँ वहाँ से उठा के आपने क्या करना है, इसको पेस्ट कर देना है यहाँ पे, ठीक है। इतना प्रोसेस हो गया। आपको क्या करना है आगे, यहाँ पे देखिए आपका फ़ोटो यहाँ पे अपलोड करना है, आईडी कार्ड, ठीक है, जैसे आधार कार्ड हो गया, पैन कार्ड हो गया, ठीक है, वोटर आईडी कार्ड, वो आप क्या है आईडी यहाँ पे अपलोड करोगे, ठीक है। यहाँ पे फ्रंट साइड बैक साइड ये दोनों चीज़ें जैसे ही आप अपलोड करोगे देन अपडेट प्रोफाइल, ठीक है। जैसे ही आप अपडेट प्रोफाइल करोगे आधे से पंद्रह पंद्रह से बीस मिनट के अंदर आपकी जो प्रोफाइल है वो अपडेट है वो यहाँ पे हो जाती है, केवाईसी आपकी कंप्लीट है वो हो जाती है, ठीक है। तो देन आपको क्या करना है, ये चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। आपको क्या करना है, इन जो ये जो लेवल है ना, आपको इस लेवल को बहुत ही ध्यान से भरना है, ठीक है। पहले बात दोबारा से रिपीट कर देता हूँ, लेवल के ऊपर बी ई पी ट्वेंटी आएगा, बी ई पी ट्वेंटी आएगा, एड्रेस के ऊपर आएगा वो जो भी mcoin का ट्रेड बिट के ऊपर आपका एड्रेस रहेगा बी पी नेटवर्क का, वो आपको उठा के यहाँ पे फिल करना है। वॉलेट के ऊपर आपको ट्रेड बिट एक्सचेंज कर देना है और यहाँ पे भी बीटीसी का एड्रेस आप पेस्ट कर सकते हो। और नीचे आपको अपना आधार कार्ड, पैन कार्ड जो भी आगे पीछे का आप आइडेंटिफाई करके देन यहाँ पे प्रोफाइल अपडेट के ऊपर ओके कर देना और then आपकी जो KYC है वो कंप्लीट हो जाएगी। दोस्तों ये था सिंपल सा प्रोसेस KYC complete करने का। वीडियो कैसा लगा कमेंट कर कर जो बताइएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपके पास आते रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए ओके बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।